अगर आप एक नई कार ख़रीदने की योजना बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम का है। आप मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहिएगा। मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा, ऐसी कुछ टेक्निक्स बताऊंगा जिससे आसानी से आपके सपनों की जो कार है वो आपको मिल सकेगी और आप वो गलतियां नहीं करेंगे जो शायद मैंने की थी या दूसरे लोग करते हैं। तो अभी रिसेंटली मैंने कार ख़रीदी है, तो इसलिए मुझे पता है कि कार ख़रीदने से पहले क्या-क्या ज़रूरी है आपको जानना और कार कौन सी ख़रीदनी चाहिए, कौन सा मॉडल ख़रीदना चाहिए, ये सारी बातें आज मैं आपके साथ में डिटेल में करने वाला हूँ। अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, जब आप कार ख़रीदने जाते हैं बाज़ार में, मतलब बाज़ार इन द सेंस की शोरूम में जाते हैं आप, तो आपको बहुत ही बुरी तरीके से वर्गलाया जाता है, आपको जाल में फंसाया जाता है। जाल में कैसे फंसाया जाता है कि आपका बजट अगर समझो कि 6 लाख का है कार का या 7 लाख का है, तो अगर आप सावधानी से काम नहीं करेंगे तो वो सेल्स पर्सन जो कार की दुकान पर है वो आपको 9 लाख की गाड़ी टिका देगा। सेम गाड़ी 9 लाख में टिका देगा, सिमिलर फीचर्स, सीसी वही रहेगा, इंजन भी वही रहेगा, लेकिन 2 लाख आपके जेब में से झटक लेगा। अगर आप कोई मुकेश अंबानी की औलाद हो तो मुझे पता नहीं है, लेकिन 2 लाख रुपए एक नॉर्मल आदमी के लिए इंसान इंडिया में कुछ मायने तो रखता ही है फ्रेंड्स, है ना। 2 लाख को ऐसे हवा में तो नहीं उड़ा सकते। आज मैं आपसे बोलूँ कि 2 लाख रुपए दे दो तो आप 2 बार सोचोगे, 2 लाख देने से पहले 2 बार सोचोगे। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ये सेल्स पर्सन्स जो हैं बहुत ही चालाक हैं, इनको ट्रेनिंग इस तरीके से दी गई है। और आज जो मैं बात करने वाला हूँ, देखिए भारत में अगर मैं कार्स के बारे में बात करूँ तो मारुति भी नहीं है, रेनो भी नहीं है, और हुंडई भी नहीं है, फोर्ड भी नहीं है। ये सारी गाड़ियाँ जो हैं मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि बिल्कुल भी आप बाय ना करें। और अगर आपको बाय करना ही है तो एक ही नाम याद रखना, वो रतन टाटा की कंपनी टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स से न नीचे देखना है न टाटा मोटर्स से ऊपर देखना है। बाय करनी है कार अगर भारत में तो बाय करनी है सिर्फ टाटा मोटर्स की कार। इसके रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि देखिए कार में अलग-अलग वेरिएंट होते हैं। जब मैं कार ख़रीदने गया तो मेरे माइंड में टाटा की गाड़ी थी अल्ट्रॉस, तो मुझे शुरू से वो गाड़ी बहुत ही मेस्मराइज़ करती थी, मुझे बाय करना था, मैं बहुत दिनों से सोच रहा था। तो मैं वहाँ पे गया टाटा मोटर्स के शोरूम में, कौन से शोरूम में नहीं बताऊँगा, और फिर मेरे साथ क्या-क्या हुआ मैं आपको बताता हूँ। ये आपके साथ भी हो सकता है। अगर आप टाटा की, मारुति की, हुंडई की, रेनो की या किया मोटर्स की किसी की भी कार आप लेने की सोच रहे हैं तो आपके साथ भी शोरूम में ये हो सकता है। इसलिए आपको मैं सावधान कर रहा हूँ फ्रेंड्स कि आपका नुकसान ना हो जाए। तो देखिए, जब मैं वहाँ पे गया तो सबसे पहली बात यह है कि मुझे बेस मॉडल तो दिखाया नहीं गया गाड़ी का, कि बेस मॉडल के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं वो। बेस मॉडल क्या होता है? सबसे कम कीमत में जो अवेलेबल हो जाती है। मैं आज जो भी प्राइस कर रहा हूँ, प्राइस की बात कर रहा हूँ, वो गुजरात की कर रहा हूँ, मैं गुजरात में रहता हूँ, लेकिन इसके आसपास ही होगा, पाँच हज़ार ज़्यादा पाँच हज़ार कम। इस पूरे भारत में रेट ऑलमोस्ट सेम ही चलता है। तो मैं, मेरे को आश्चर्य हुआ कि किसी भी सेल्समैन ने वहाँ पे या मालिक ने जिससे मैंने बात की, उसने बेस मॉडल के बारे में मुझे बताया नहीं बिल्कुल भी, पहली बात तो। और सबसे पहले बताया कि टॉप मॉडल, टॉप मॉडल का प्राइस जो है नौ लाख नब्बे हज़ार, दस लाख की अल्ट्रॉस है, उसमें ये ये फीचर्स जो आपके सामने खड़ी हुई है। इसमें आपको हरमन का जो है म्यूज़िक सिस्टम मिलेगा, और इसके जो मिरर है ये खुद ब खुद अंदर बैठे बैठे आप हिला लेंगे बटन से, और ऐसे यूँ करेंगे तो कांच ऊपर हो जाएगा, मतलब बटन से हो जाएगा, कांच नीचे हो जाएंगे। और पीछे के साइड भी ऐसा ऐसा जो वाइपर लगा हुआ है, फॉग लाइट लगे हैं आगे के, और जो इसके व्हील्स है इस पर डायमंड कट रेडियल व्हील्स हैं इसके, एकदम ज़बरदस्त दिखने वाले हैं। ठीक है, म्यूज़िक सिस्टम, और ठंडा करने के लिए भी आप रख सकते हैं, कुछ भी कोल्ड बॉक्स भी है उसमें। वो गजब यार, मैंने कहा क्या बात है यार, मैंने कहा प्राइस दस लाख रुपए, नौ लाख नब्बे हज़ार। मैं तो सोच रहा था कि ये गाड़ी तो सात लाख से शुरू हो रही है, छः साठ से शुरू हो रही है। बोला नहीं नहीं ये टॉप मॉडल है। उसके बाद फिर नीचे मॉडल पे आया, फिर नीचे मॉडल पे आया। लेकिन मेरे एक फ्रेंड ने मुझे समझाया था कि गाड़ी लेनी हो तो बेस मॉडल ही लेना चाहिए। तो अल्ट्रॉस के हिसाब से मैं आपको समझाता हूँ कि अगर आपको कोई भी गाड़ी लेनी है, आपको बेस मॉडल क्यों लेना चाहिए। देखिए, बेस मॉडल में नंबर वन, जो भी इंजन आपको टॉप मॉडल में मिलने वाला है, टाटा की बात कर रहा हूँ, वो बेस मॉडल में भी मिलने वाला है। चाहे आप टाटा टियागो की बात करें, नेक्सॉन की बात करें, टाटा पंच की बात करें, टाटा अल्ट्रॉस की बात करें, मारुति बेलेनो की बात करें, क्विड की बात करें, डैटसन तक मैं जाऊंगा नहीं <laughs> आप लेंगे मेरी डैटसन की, नैनो की बात मैं करूंगा नहीं, आप बिल्कुल भी नहीं लेंगे।
बजाज की क्यूट आती है गाड़ी, वो आप बिल्कुल लेंगे नहीं। ऑटो रिक्शा ले लो इससे तो यार, साइकिल ले लो, इतना आपको पेट्रोल बचाना है। क्विड का माइलेज भी, डैटसन का माइलेज भी 25 आ रहा है। अरे 25 का पूरे पैसे बचाओ, साइकिल पे चलो यार, पैदल चलो <laughs> पेट्रोल लगेगा ही नहीं। गाड़ी आप ले रहे हो क्या, थोड़ी शान भी दिखनी चाहिए। तो देखिए मैं वहाँ पे गया तो फिर मैंने बेस मॉडल के बारे में पूछा। देखिए आपको बताता हूँ मैं, आप क्या मूर्ख बन जाते हैं यार, आप टेक्नोलॉजी के ज़माने में रह के भी मूर्ख बन जाते हैं, क्योंकि आप इतनी महंगी चीज़ खरीद के लाते हैं। नौ लाख नब्बे हज़ार की गाड़ी लाते हो आप, और एक गाड़ी बेस मॉडल की कीमत जो है वो छः लाख साठ हज़ार पड़ रही है। सात आठ नौ, साढ़े तीन लाख का गैप आ रहा है बीच में, है ना। हैचबैक गाड़ी है, साढ़े तीन लाख का गैप आ रहा है। अब मैं बताता हूँ डिफरेंस क्या क्या है। बेस मॉडल में एक तो क्या है कि आपके बाहर के जो मिरर रहते हैं वो आपको हाथ से मोड़ने और खोलने पड़ेंगे। इसमें कोई शर्म की बात है क्या कि हाथ से मोड़ने और खोलने पड़ेंगे? बटन से मोड़ो के खोलोगे तभी, या कोई इंस्ट्रूमेंट यूज़ करोगे तभी आपको मज़ा आएगा क्या? उसके लिए इतने पैसे दोगे क्या? नंबर वन। नंबर सेकंड, पीछे की साइड, आगे तो वाइपर है, बरसात गिरी आगे का वाइपर, पीछे की साइड जो कांच है उसका भी वाइपर दिया गया है। अरे भैया नीचे उतर के कपड़े से एक मिनट हाथ सा, हाथ साफ कर लेना यार। <laughs> पीछे के भाई, पीछे कौन देखता है यार? आप तो गाड़ी चलाओगे ना आगे, आगे आपको दिख रहा है बोनेट दिख रहा है आपको, उसके सामने कांच दिख रहा है, आराम से आप गाड़ी चलाओ। उसके लिए आप साढ़े तीन लाख रुपए <laughs> दोगे, ये सब मिला के बता रहा हूँ। तो पीछे की तरफ वाइपर दिया है, उसके पैसे मांग रहे हैं वो। और ऐसा जो वैनिटी मिरर रहता है वो उसमें नहीं दिया गया है। मतलब कि आप ऐसा खींचोगे तो कांच मिलेगा, बस आपको चेहरा देखना है। अरे छोटा सा कांच रख लो यार, एक कांच लगा लो, अब दस रुपये का आएगा, उसके लिए साढ़े तीन लाख रुपए दोगे आप। म्यूज़िक सिस्टम माना यार, हरमन का म्यूज़िक सिस्टम देते हैं, बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी मैं बताऊँ कि इतना प्राइस देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप कभी इंदौर जा रहे हो या मध्य प्रदेश में उज्जैन जा रहे हो या उदयपुर जा रहे हो, जयपुर जा रहे हो या चित्तौड़ जा रहे हो, इस साइड कभी जा रहे हो, मैं आपको बता रहा हूँ दस से पंद्रह हज़ार के अंदर बहुत बढ़िया सिस्टम मिल जाता है म्यूज़िक का। आप हरमन का सिस्टम लगाओगे ना, दो तीन महीने आपको अच्छा लगेगा, बोला अरे आप बहुत तेज़ आवाज़, आवाज़ धीरे कर, सब घर पे बनेगा आवाज़ धीरे कर, आवाज़ धीरे कर। एक दो महीने आप वो कांच खोल के और आवाज़ ढंग ढंग बजा के जाओगे, ठीक है, गाना बजाओगे वो बादशाह का कि फाइनली फाइनली फाइनली, और चले जाओगे आगे, ठीक है, या वो आ, पुष्पा का गाना बजाओगे, ठीक है। लेकिन उसके बाद क्या, उसके बाद तो कांच बंद कर दोगे आप। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि ये साढ़े तीन हज़ार रुपये आपके वेस्ट हो जा रहे हैं। आप टेप भी मत लगाओ, बाद में आप कभी इंदौर जाते हो, उदयपुर जाते हो, जयपुर जाते हो, दिल्ली साइड जाते हो, पंद्रह बीस हज़ार में टकारा और बहुत सारी कंपनीज हैं, चाइनीज़ भी आ जाएगा, अच्छा चलता है यार। मेरे फ्रेंड ने लगवाया अभी, उसको छः साल हो गए लगाए, बढ़िया आवाज़ आ रही है, एकदम बढ़िया।
उतनी अच्छी नहीं आ रही हरमन जैसी या बोस जैसे स्पीकर नहीं चलेंगे। अरे करना क्या है यार अपने को, थोड़ा गाना ही तो सुनना है। और आजकल तो क्या ब्लूटूथ के मदद से आपका मोबाइल भी कनेक्ट हो जाता है और आपके मोबाइल में इतना साउंड आ जाएगा। मोबाइल आप ले जा रहे हो और साथ में दो ब्लूटूथ स्पीकर खरीद के रख दो, उसमें साथ में मोबाइल अटैच कर दो, ऑन कर दो। <laughs> देखो यार मैं फिर बनिया टाइप बात कर रहा हूँ, पर पैसा बचना, पैसा बचना चाहिए भाया। तब तुम्हारा पैसा बचाने की बात कर रहा हूँ तो तुम कह रहे हो कि तुम बनिए हो, ठीक है हम बनिए तो है नहीं, पर तुम कह रहे हो बनिए हो तो मान लेते हैं, तुम्हारा पैसा बचना चाहिए भाया, ठीक है, ये ध्यान रखो। ये तो मजाक की बात हो गई। लेकिन और गाड़ी में जैसा एसी टॉप मॉडल में मिल रहा है साढ़े नौ, नौ लाख नब्बे हज़ार में, छः साठ में भी वही एसी मिल रहा है। सेफ्टी फीचर्स जितने भी एयर बैग्स हैं, एबीएस सिस्टम है, वो सारा कुछ मिल रहा है छः साठ में भी। व्हील जो आपका है उसके अंदर व्हील कैप नहीं मिल रहा है, या डायमंड कट रेडियल वो नहीं आ रहा है, व्हील नहीं आ रहा। अरे क्या करना, व्हील किसको दिखाना है यार, सेम टू सेम व्हील है, बाकी वो अंतर नहीं है। पीछे बूट जो स्पेस है सेम टू सेम आ रहा है, साढ़े तीन सौ, थ्री फिफ्टी लीटर्स का आ रहा है अल्ट्रॉज में, कोई टेंशन नहीं है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जब एसी भी आ रहा है, माइलेज भी सेम है, सेम माइलेज, तो बेस मॉडल क्यों नहीं लो अपन? अपन को क्या पागल कुत्ते ने काटा है कि अपन साढ़े तीन लाख रुपए सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए लाएंगे कि हमारा ये मॉडल है, एक्स ई मॉडल है। अरे काहे का मॉडल यार, छोड़ो, ऐसे हर गाड़ी में ऐसा ही हो रहा है। और स्पोर्ट्स मॉडल लोगों तो और भी महंगा, इसलिए। और बेस मॉडल में भी स्पो ये अपना सिटी और इको मोड्स भी आ रहे हैं, उनको दबा दोगे तो अच्छा माइलेज भी आएगा। अल्ट्रोज़ का माइलेज जो है वो लोग बता रहे थे कि चौबीस का दे रही है, पर मैं आपको सही बताऊं कि पंद्रह का माइलेज आता है। टियागो का पंद्रह, कोई भी गाड़ी लोगे आप, मैं क्विड की बात नहीं कर रहा हूँ, क्विड में तो बीस भी आ जाएगा, मारुति की एट हंड्रेड में। लेकिन बारह सौ सीसी की गाड़ी अगर आप ले रहे हो तो उससे ऊपर ही गाड़ी ले रहे हो तो आपको चौदह पंद्रह का माइलेज आएगा, सत्रह का माइलेज आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आ सकता है। हाईवे पे शायद उन्नीस का आ जाए अगर आप अस्सी नब्बे पे चलाओगे तो। ये भी गलत बात है, जो ए आर आई टेस्टेड जो दिखा रहा है ना कि आपको इतना मिलेगा, उतना मिलता ही नहीं है। उसे पाँच या छः किलोमीटर माइनस करके ही रखने का फ्रेंड्स, नहीं तो फिर क्या होगा, आपको बहुत दुख होगा कि यार मैंने सोचा था ये मेरी अल्ट्रोस गाड़ी तो चौबीस का ए आर आई टेस्टेड था माइलेज, और इसमें तो मेरे को पंद्रह सोलह ही मिल रहा है, दस रुपये दस किलोमीटर निकल जा रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और कलर्स में भी आपको बताऊं कि आजकल ये भेदभाव मिट गया है। पहले क्या था, गोल्डन कलर लेना हो, मेटलिक कलर लेना हो, ज़्यादा प्राइस देनी पड़ती है, अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। और आप डिस्काउंट की बात बोलोगे ना तो क्या बोलेंगे कि नहीं साहब हमारी तो टियागो और ये नेक्सॉन और अल्ट्रोज़ और मारुति बेलिनो और ये सब हुंडई की एसेंट और जितनी भी गाड़ियाँ हैं ये सारी जो है टॉप सेलिंग गाड़ी हैं, इसमें दिवाली में भी नहीं आया है। तो आप क्या है उठने उठना उठ जाओ वहाँ से कि नहीं यार चलो अब दूसरे में जाएंगे। बहुत सारे, अगर मेरे सिटी बड़ौदा में रहता हूँ, यहीं पे भी टाटा मोटर्स के पांच आउटलेट हैं, तो अब मुंबई वगैरह, दिल्ली में, अहमदाबाद में कितने होंगे? तो आप जगह जगह तलाश कर दो, मैं बता रहा हूँ आपको कम से कम आपके तीस चालीस हज़ार रुपये बच जाएंगे। और ये भी आपको ध्यान रखना है, देखो उसमें साठ एक हज़ार रुपये आपको रजिस्ट्रेशन का लगेगा साथ में, और इंश्योरेंस वगैरह मिला के सब लग जाएगा। और एक जो चीज़ बताते नहीं है वो जो आपका म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, अगर आपका घर जो है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की लिमिट्स में आ रहा है तो दस या पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा भरना होता है, तो वो प्राइस भी जुड़वा लेना उनसे। और सारी प्राइस जुड़वाने के बाद ऑन रोड प्राइस लेने के बाद फिर आप माइनस करवाओ उनसे। मैं तो कह रहा हूँ कि बीस अच्छा जो आदमी होगा, अगर जो भाव ताव अच्छा करता होगा, जो सब्जी लाना जानता है बाज़ार से <laughs> मैं तो यार कमज़ोर रहा हूँ सब्जी लाने में, जो सब्जी फल बाज़ार से ला सकता है, जो बार्गेनिंग कर सकता है, जो लोकल मार्केट से कपड़े खरीद सकता है, वो आदमी समझो कि तीस चालीस हज़ार तो कम करवा ही देगा। ठीक है, तो ये इन्फॉर्मेशन सारी बता दी है मैंने। गाड़ी लेना है, बेस मॉडल लेना है, अरे इंजन तो वही आ रहा है यार, एसी भी वही है, सेफ्टी फीचर भी वही है, तो क्या है यार, क्या मतलब क्या है, आपको कुत्ते ने काटा है क्या यार, अपन क्या बावले हैं क्या कि अपन देंगे उसको साढ़े तीन चार लाख रुपए एक्स्ट्रा? नहीं देना यार, अपने घर पे रखो, पेट्रोल में यूज़ करो, इससे तो उसका पेट्रोल भराओ आप, पेट्रोल फ्री हो जा रहा है आपके लिए, है कि नहीं? अच्छा, तो जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। हो सकता है कि आपके कोई फ्रेंड्स भी गाड़ी खरीदने की सोच रहे हो तो आप मेरा ये जो वीडियो है उनको फॉरवर्ड कर देना व्हाट्सएप पे या दूसरे फेसबुक वगैरह पे, और मेरे वीडियो को लाइक करना यार फ्रेंड्स। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी ही कोई अद्भुत सी जानकारी, ऐसी कोई इंपॉर्टेंट जानकारी जो आपके काम आएगी, ऐसी जानकारी लेके। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।